कानी बहु किशोरी लाल जी के बेटे रागों की शादी की बात जगा जगा चल रही थी लेकिन किशोरी लाल जी को कोई लड़की पसंदे नहीं आ दे थी और उसकी एक ही वज़े थी किशोरी लाल जी का लालची होना उनको लड़की वालों से मोटा दहिर चाहिए था और इसी चक्कर में एक दिन वो एक बहुत पैसे वाले की घर अपने बेटे का रिष्टा ले कर पाँजे उस आदमी का नाम था ओम प्रकाश देखे किशोरी लाल जी, मेरी एक ही बेटी है और मेरी सारी संपती, जायदाद, सब कुछ मेरी बेटी नैना का ही है बापा, नाम से लगता है बहुत खुबसूरत होगी कितना अच्छा नाम है ना, नैना ओ, वसे बहुत तो सही है आपकी अब इतना पैसा है, जमीन जायदाद है एकलोती बेटी, आप भी क्या करेंगे साब को जुसे ही देंगे ना बिल्कुल ठीक पैजान आपने बस बेटी की शादी और सारी जायदाद उसके नाम पापा, बिनादे के हाँ कर दीजिए ना इतना अच्छा रिष्टा फिर का मिलेगा माला माल हो जाएंगे हम मैं अपनी बेटी को बिलाता हूँ अरे नहीं, नहीं, आपकी बेटी का नाम नैना है, सुनकर ही लगता है बहुत सुन्दर होगी रहने दीजिए अंकल मैं तो आपकी बेटी के नाम से इतना खुश हो गया हूँ कि उसे बिना दे के शादी करने को तयार हूँ अब तो मैं उसका चेहरा सीधे शादी के बाद ही देखूंगा और इस तरह रागव नैना का चेहरा नहीं देखता और उससे शादी कर लेता है शादी के बाद अपनी सुहाग रात पर जब रागव नैना का घुंगट उठा कर देखता है तो नैना की आँके बंद थी कितने खुबसूरत हो तुम नैना जरा अपनी आँके खोलकर मेरी तरफ देखो तो सही नई, मुझे शर्म आती है मैंने तुम इस शादी से पहले भी नहीं देखा और अब अगर तुम आँके खोलकर मुझे देखोगी भी नहीं तो मुझे अच्छा कैसे लगेगा इससे पहले कि नैना अपनी आँके खोलकर रागव की तरफ देखती अच्छानक से लाइट चलेगे और रागव नैना को पूरी तरह से देख भी नहीं पाया अगली सुबर नैना रागव के लिए नाश्ता बना कर लेकर आई अरे ये क्या आदा पराठा सीखा हुआ है और आदा बिल्कुल कच्छा ये तुमने क्या किया नैना बहु तुमने क्या आदा पराठा तवे से नीचे लटका कर रखा था जो आदा सिखा है और आदा कच्चा मुझे जितना दिखीगा उतना ही तो सीखूंगी ना पापा जी जहाँ जहाँ मुझे नजर आ रहा था वहाँ मैंने सीख लिया जहाँ जहाँ नहीं दिखा वहाँ कच्चा रह गया होगा इसका क्या मतलब है? ये कैसा मजा कर रही है तुम? अरे बहु तुमने इतना लंबा गुंगट क्यों लगाया हुआ है? देखो हमारे घर में बहुँओं को बेटी की तरह रखा जाता है और पिर तुम तो इतना सारा माल लेकर आई हो देखो ये घुंगट डाल कर रखने के कोई ज़रूत नहीं है हाँ नैना पापा जी ठीक कह रहा है तुम तो आराम से रहो अपना इगर समझो नैना अचानक से अपना घुंगट उठा लेती है अरे ये क्या पापा नैना की तो एक आँख फूटी हुई है नाम से नैना लेकिन ये तो कानी बहु निकली मेरे साथ दोखा हुआ है दोखा बना दिखा है अपनी कानी लड़की मेरे संग भ्यादी मुझे कानी बीवी नहीं चाहिए अरे आप लोगों ने ही तो पापा से कहा था कि आप लोग शादी से पहले मुझे देखना नहीं चाहते अब मेरे पापा पर क्यों इल्जाम लगा रहे है अरे लेकिन उन्हें बताना तो चाहिए ता रहा कि तुम कानी हो एक आख से तुम्हें दिखाई नहीं देता किशोरी लाल और रागव नाराज उकर उम प्रकाश को अपने घर बलाते हैं पापा जी यह आपने क्या किया शादी से पहले बताया क्यों नहीं कि नैना के आँखों में परिशानी है अरे आपी ने तो लड़की देखने से मना कर दिया था अरा लेकिन आप बता तो सकते थे आपको तो हमारी बेटी की प्रापर्टी चाहिए थी वो भी पूरी की पूरी अब क्या हुआ अगर उसे आदा दिखाए दिता है प्रापर्टी तो आपको पूरी मिल गई ना और य मेरी शादी प्रावपर्टी से नहीं आपकी बेटी से हुई है अब ये तो पहले सोचना चाहिए था तब तो मेरी प्रावपर्टी देखकर तुम्हारे जबान लप लप आ रही थी लेकिन मैं कानी लड़की को अपने बीवे बना कर नहीं रख सकता पापा कुछ करिये ना करता हूं करता हूं देखे ओम प्राकाशी आप हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते हैं और तुम देखो अगर तुमने मेरी बेटी से शादी तोड़ी ना तो जो भी प्रावपर्टी मैंने तुम्हें दी है वो तो पुरी की पुरी वापस ले लूँगा और आधी प्रावपर्टी तुम्हारी भी लूँगा और मेरी आधी प्रावपर्टी भला क्यों लेंगे आप इसलिए क्योंकि मेरी बेटी को आदा नजर आता है और उसकी नजर अभी तक तुम्हारी आधी जाएदाद परीपड़ी है अब तुम उसे घर से निकालोगे तो कुछ तो लेकर जाएगी ना और अगर हम आपकी बेटी को अपने घर की बहु बना कर रखे तो तो तुम्हारी पूरी प्रॉपर्टी तुम्हारी रहेगी और जो मैंने तुम्हें दिया है ना उसमें से बस म अगर तुम मेरे बेटी को धोखा दो तो उसके पास कुछ तो रहे जो पती का हो वैसे मेरे पास तो बहुत कुछ है लेकिन अपने पती की कोई निशानित उसके पास होनी चाहिए ना अब अगर तुम्हें मेरे बेटी को कानी कहा तो तुम्हें प्रॉपर्टी भी कानी ही म अब समझ में आया ना, लालच बुरी बला होती है, एक तो तुम्हें प्रापटी मिली, उपर से बीवी मिली, उसमें तुम्हें नकरे भी दिखाने हैं, आए बड़ी, चुपचाप बैठो दूरू कुछ दिनों के बाद, नैना राघों के कार लेकर बाजार खुमने निकलती है, और जब कार लेकर वापस आती है, ये क्या, एक तरफ से मेरी गाड़ी पूरी खराब हो चुकी है, लगता है तुमने मेरी गाड़ी को किसी दूसरी गाड़ी के साथ एक्सिजिजेंट किया है, अरे कितना बड़ा नुकसान कर दिया तुमने बहू वो क्या है ना पापा जी मुझे एक आंक से दिखाई नहीं दे रहा था सामने से गाड़ी आ रही थी मुझे तो सिर्फ आदा ही दिखाई दिया और वो गाड़ी मेरे कार से रगड़ती हुए निकल गई अब मैं क्या करूँ बताओ आप इसा ठीक कराने के पैसे कौन देगा तुम्हारे पापा तुमनी मुझे से इस तरह से बात की अभी रुको नैना रागव की शिकायत उम प्रकाश को कर देती है देखो रागव अब जो मेरी आधी प्रापर्टी तुम्हारे पास थी ना उसमें से आधी और मैं लेकर जाओंगा क्योंकि तुमने मेरी बेटी को डाटा आरा नैने पापाजी गलती होगा